Criteria for the similarity of triangles. अपने प्रीवियस सेक्शन में देखा कि कैसे दो Triangles आपस में सिमिलर हो सकते हैं। आपने वहाँ देखा था कि अगर उनके कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल हों और उनकी जो कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स हैं वो सेम रेशियो में हों तो वो दोनों Triangles सिमिलर होंगे। लाइक like अगर हम दो Triangles लें ए बी सी और दूसरा ट्रायंगल लें डी ई एफ, तो ये दोनों Triangles सिमिलर तब होंगे जब एंगल ए और एंगल डी इक्वल हो, एंगल बी और एंगल ई इक्वल हो और एंगल सी और एंगल एफ इक्वल हो। साथ ही साथ दूसरा क्राइटेरिया जिससे हम ये डिसाइड कर रहे थे कि ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर होंगे वो ये है कि A B upon D E is equals to B C upon E F is equals to C A upon F D होना चाहिए। सो इन दो बेसिस पर हम ये डिसाइड कर रहे थे कि ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर होंगे। But the thing is that कि अगर हमें ट्रायंगल ए बी सी और ट्रायंगल डी ई एफ दोनों Triangles को आपस में सिमिलर कहना है तो क्या हमें हमेशा इन तीनों एंगल्स को, इन तीनों साइड्स का रेशियो चेक करना होगा? क्या दो एंगल से या दो साइड से या फिर एंगल और साइड को एक साथ लेके हम सिमिलैरिटी चेक नहीं कर सकते? तो चलो इसी चीज़ को एक एक्टिविटी से समझते हैं। लाइक like, हमने एक लाइन ड्रॉ करी बी सी और दूसरी लाइन ड्रॉ करी ई एफ। बी सी की लेंथ है थ्री सेंटीमीटर्स एंड ई एफ की लेंथ है फाइव सेंटीमीटर। अब हम बी पर एक लाइन ड्रॉ करने जा रहे हैं और वी कैन से एक एंगल ड्रॉ करने जा रहे हैं बी पी कुछ इस तरह से सिक्सटी डिग्री का ये एंगल होगा जो ये लाइन बनेगी इस बी पी में और बी सी में। सेम इसी तरह से हम ई पर अब एक लाइन ड्रॉ करेंगे सिक्सटी डिग्री की। इस ई एफ वाली लाइन के सिक्सटी डिग्री हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे ई आर के नाम से। साथ ही साथ अब छोटे वाले सेगमेंट में, दैट इज़ वो छोटा सा लाइन का सेगमेंट जो हमारे पास है, उसमें हम सी पर एक 40 डिग्री पे लाइन ड्रॉ करेंगे जिसे हम सी क्यू कहेंगे, और इसी तरह से 40 डिग्री की ही लाइन हम ड्रॉ करेंगे एफ से बड़े वाले लाइन सेगमेंट पर से, जिसे हम एफ एस कहेंगे। अब हम देख सकते हैं कि ये दोनों लाइंस जो इन दोनों Triangles में हैं, दो दो लाइंस एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही हैं। बी सी वाले पॉइंट पर हम कह देंगे कि ये ए पर इंटरसेक्ट कर रही है, यहाँ पे जहाँ ये इंटरसेक्ट कर रही हैं इस पॉइंट को हम कह देंगे ए। ई एफ वाले पॉइंट में जहाँ पर ये दोनों लाइंस इंटरसेक्ट कर रही हैं इसे हम कह देंगे डी। तो एक तरह से हमारे पास दो Triangles आ जाएंगे, that is A B C and D E F. अब अगर हम एंगल देखें तो हमें दिख रहा है कि एंगल बी और एंगल ई इक्वल है, एंगल सी और एंगल एफ इक्वल है, तो इसी तरह से एंगल ए और एंगल डी भी इक्वल होंगे, क्योंकि एक ट्रायंगल में तीनों एंगल्स का सम 180 डिग्री होना चाहिए। यहाँ पे दो एंगल्स का सम हंड्रेड डिग्री आ रहा है जो ये दोनों नीचे एंगल्स हैं दोनों Triangles में, तो बचे हुए एंगल का जो वैल्यू आएगी, जो बचे हुए एंगल की यहाँ पे वैल्यू आएगी वो होगी ए पर भी 80 डिग्री और एंगल डी पर भी 80 डिग्री। तो हम कह सकते हैं एंगल ए और एंगल डी भी इक्वल होंगे। तो एक तरह से यहाँ पे कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल है, that is B के कॉरस्पॉन्डिंग है ए, सी के कॉरस्पॉन्डिंग है एफ और ए के कॉरस्पॉन्डिंग है डी। तो ये तीनों एंगल्स आपस में इक्वल हैं। लेकिन अगर हम कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स की बात करें तो बी सी की तरह राइट वाले ट्रायंगल में ई एफ है, तो ये दोनों आपस में कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स हैं। तो B C upon E F का रेशियो यहाँ पे आएगा three upon five, that is zero point six के इक्वल। अब हमें यहाँ ए बी, ए सी या फिर डी ई और डी एफ की वैल्यू तो पता नहीं, लेकिन हाँ अगर हम A B upon D E या फिर C A upon D F का रेशियो देखेंगे तो वो भी 0.6 के इक्वल आएगा। आप इसे कैलकुलेट करके चेक भी कर सकते हैं। सो, अगर कोई दो Triangles हैं और उनमें कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल हैं तो एक तरह से वो Triangles सिमिलर ही होंगे। और इसी चीज़ को हम डिटेल में समझेंगे अपने नेक्स्ट थ्योरम में, that is theorem third. लेकिन इस एक्टिविटी से हमें ये पता चला कि अगर एंगल्स इक्वल हैं, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स वो जो एक ट्रायंगल में है वो इक्वल है, तो एक तरह से जो साइड्स आएंगी वो भी सेम प्रोपोर्शन में ही होंगी और we can say corresponding sides का जो रेशियो होगा वो भी सेम होगा।